अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखिए ये पलंग का छोटा पैर है। इसको हम बोल्ट्स फिट करेंगे। बोल्ट फिट करने के बाद इसको पलंग फिट करने के लिए जो बोल्ट्स लगते हैं ये वो बोल्ट्स है। इनका साइज़ है 4 इंच। इनको फिट कर देंगे तो आपका पलंग आराम से फिट हो जाएगा।
बस एक मारे सो
ये देखिए इधर एक साइड बोल्ट आ जाएगा और उधर एक साइड बोल्ट आ जाएगा।
उधर मारे चलेंगे।
ये यहाँ पर एक बोल्ट आ जाएगा। इसको हम फिट कर देंगे। फिट करने के बाद यह पलंग फिट करने के लिए पूरा रेडी हो चुका है। ये बोल्ट्स फिट होते ही हम इसको cushion लगा देंगे। जो पलंग का सिराना साइड होता है, जो हेडबोर्ड जिसे हम कहते हैं, यहाँ पर ये 1 बाई 4.5 फीट का cushion आ जाएगा। इसको हम अच्छी तरीके से स्क्रू से फिक्स कर देंगे इसको। ये स्क्रू से फिक्स हो जाने के बाद आप इसको पलंग को आराम से फिटिंग कर सकते हैं। ये देखिए पीछे के साइड से हम इस तरह से स्क्रू लगाते हैं इसको। यहाँ पर पूरे हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से फिटिंग जितनी आनी है उतनी स्क्रू हम लगा देंगे, तो ये बहुत अच्छी तरीके से फिट हो जाएगा। ये देखिए आप अपने हिसाब से स्क्रू इसमें कम ज़्यादा फिट कर सकते हैं। ज़रूरत के हिसाब से आपको पता लग जाएगा फिटिंग हुई या नहीं हुई है। अगर आप चाहे तो थोड़े स्क्रू ज़्यादा भी लगा सकते हैं या फिर एक 10-12 स्क्रू भी लगा ले सकते हैं आप। ये इस तरीके से हम स्क्रू फिट कर देंगे। ये स्क्रू फिट हो चुके हैं। ये अब ये फिट होने के बाद हम इसको बताएंगे आपको कैसे फिटिंग हुआ। ये देखिए पूरा फिट हो चुका है स्क्रू। अब ये पूरा फिक्स हो चुका है cushion. ये हो गया पलंग का हेडबोर्ड जिसका साइज़ है 5 फीट चौड़ाई। ये हो गया इसका छोटा पैर। ये डिज़ाइन है इसका। ये इस तरीके से सामने पलंग के सामने पैर के साइड ये आ जाएगा और सराने साइड वो जो बड़ा हेडबोर्ड है हमारा वो आ जाएगा। जिसका साइज़ है ये पलंग का 5 बाई 6.5 का साइज़ है इसका। ये पूरा फिट हो चुका है। ये फिट होने के बाद कुछ इस तरीके से लगेगा। बहुत अच्छी तरीके से बहुत खूबसूरत पलंग दिख रहा है। इसे चॉकलेटी कलर और सागवानी कलर की पॉलिश की गई है इसको। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए ऐसी ही फर्नीचर की नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए। शुक्रिया।